कभी जीवन में आपको लग रहा हो कि मैंने दो तीन वेपार करके देख लिए और घाटाई घाटा हो रहा है इसमें मुझे तरक्की नहीं मिल रही है इसमें मुझे उन्नती नहीं मिल रही है या कर्जा बढ़ रहा है घट नहीं रहा है वो बहुत करजा बढ़ गए तब एक प्रयोग जरूर करिये लाग तब बन सके परदूश के दिन एक धतूरा भगवान संकर के शिविलिंग के उपर रग दीजी जब तुम्हें लगे कि मैंने दो तिम बेपार बदल कर देख लिए चल नहीं रहें या करजा बढ़ रहा है घट नहीं रहा तब एक धतूरा भगवान संकर के उपर रग दीजीए धतूरा रखने का एक नियम होता है धतूरे की जो डंडी होती है देखिए कि छोटी सी डंडी होती धतूरे में वो डंडी धतुरे की आप चहां बेटे हो उससे विप्रित होना चाहिए धतुरे की डंडी आप इधर बेटे हो तो धतुरे की डंडी उधर लगा अपने को लग रहा है कि वेपार में बदल लिया दो बार चार बार छे वार वेपार बदल के देख लिया और करजा बढ़ रहा है पर वेपार भी नहीं चल रहा ठेक्टी डाली वो भी चल बंद हो गई तुकान डाली वो भी बंद हो गई पर दोष के दिन धतूरे को रखिये पर डंडी विप्रित दिशा की ओर हो और एक लोटा जल धीरे धीरे उसी सतूरे के ओपर आप चड़ाना प्रारानम कर दिजिए जो शिवलिंग के ओपर रखा हूँ महराज, हाट के इश्वर महादेव का नाम लेकर कौन से महादेव जम के बोजरा हाट के इश्वर महादेव का नाम लेकर जो जल समर्पित करा जाता है और उस जल को समर्पित करने के बाद उसी धतूरे को वाकिस घर में लिया जाता है वापिस लिया उसके बाद तुम जिस कारे में हाट डालोगे और जो कारे करना चाहोगे उसमें सफलता मिलना चलू हो जाएगी और करजा भी दीरे दीरे चूकना प्राडम हो जाएगा सम्मंद नहीं हो रहोंगे तो सम्मंद होना प्राडम कौन सा महादेव? जम के बुलिए जरा हाट पिश्च और महादेव का इसमा